टेलिविशन और बॉलिवुड अभिनेता सिधार शुकला के असामाईक निधन ने ना केवल सभी को सदमे में छोड़ दिया है बलकिन एक ऐसा शून्य भी पैदा कर दिया है जिसे भरा नहीं जा सकता सिधार्द का अंतिम संसकार शुक्रवार को मुंबई के ओशिवारा शम्शान घाट में उनके परिवार और दोस्तों की मौजूदगी में किया गया सिधार्द की सबसे अची दोस्त और कथिद गर्फरेंड शेहनाज गिल इस हादसे से पूरी तरह तूट गई हैं वहाँ उनके अंतिम दर्शन करने के लिए अपने भाई शेहबास के साथ शम्शान घाट पहुंची हमेशा हसने वाली शेहनाज रोती बिलखती अपने दोस्त के अंतिम दर्शन करने के लिए पहुंची अब शेहनाज के भाई शेहबास ने सिद्धार्थ को याद कर भावक्ष रधांजली दी है शेहबास ने सिद्धार्थ की फोटो शेयर कर कहा कि अब वह उनके जैसा बनना चाहते हैं उन्होंने लिखा मेरे शेयर आप हमेशा हमारे साथ थे और आगे भी हमेशा रहोगे आपके जैसा बनने की कोशिश करूँगा ये मेरा अब सपना है और ये सपना जरूर पूरा होगा मैं नहीं कहूंगा rest in peace क्योंकि ऐसा नहीं है लव यू सिद्धार्थ शुकला शेहबाज ने अपनी इंस्टाग्राम स्टोरी पर सिद्धार्थ की एक तस्वीर साझा की और लिखा शेयर एक है और एक ही रहेगा शेहबाज सिद्धार्थ से बिग बॉस 13 में मिले थे उन्होंने फैमली वीक के दोरान शो में एंट्री की थी सिद्धार्थ इंडरस्टी का जाना माना चेहरा थे सिधार्थ और शेहनास को उनके प्रशन शक प्यार से सिधनास कहते थे बिग बॉस 13 में दोनों एक दूसरे से मिले शो में उनकी केमिस्ट्री ने उन्हें पॉपिलर कर दिया सिधार्थ और शहनाज हाल ही में रियालिटी शो बिग बॉस ओटिटी और डांस दिवाने में दिखाई दिये कई रिपोर्ट्स के मुताबिक जब सिधार्थ ने आखरी सांस ली तो शहनाज सिधार्थ के साथ थी कई सेलेप्स को दिवंगत अभिनीता के आवास पर उनके अंतिम दर्शन के लिए देखा गया जिन में विकास गुपता दिलजीप कौर निकी तंबोली अर्जुन बिजलानी वंदना सेजिनानी पारश च्छाबडा महिरा शर्मा सहीत कई अन्य लोग मौजूद थे INS रिपोर्ट